सो हेलो एवरीवन, बात करेंगे आज hindustan zinc के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं सेवन परसेंट की गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। मतलब आप देखेंगे इसमें एकदम से गैप डाउन ओपनिंग हुई है। कल तो यहाँ पर प्राइस जो थे इसके 560 70 के अराउंड थे, बट आज एकदम से 520 आ गए हैं। इसके पीछे का रीज़न बताती हूँ मैं इस वीडियो में, एंड ये भी बताऊंगी क्या इसका अब सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। सो पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले वैसे आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर प्रीवियसली हमने दिया था इंडिगो पेंट्स का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं hindustan zinc में क्यों ये गिरावट हुई है। तो गाइस यहाँ पर एक अपडेट आया है, ये मार्केट क्लोज होने के बाद आया है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट अपने स्टेक डाइल्यूट कर रही है, 2.5% स्टेक अपने यहाँ पर सेल कर रही है। ओएफएस के थ्रू ये हो रहा है, ऑफर फॉर सेल के थ्रू ये यहाँ पर स्टेक सेल कर रहे हैं, जिस कारण इसमें गिरावट इसलिए भी देखने को मिली है क्योंकि 505 रुपीज़ यहाँ पर देखेंगे आप पर इक्विटी शेयर फ्लोर प्राइस तय किया गया है। तो पर, मतलब 505 रुपीज़ के अराउंड ये सेल करेंगे। और करंटली जो प्राइस चल रहा है या जो प्राइस था 560 का था, तो उस हिसाब से 505 इन्होंने तय किया है, जिस कारण इसमें आज गैप डाउन ओपनिंग हुई है। सो वेट कीजिए क्या होता है इसमें, आगे देखते हैं। तो बता दिया मैंने आपको वैलिड रीज़न कि क्यों इसमें गिरावट हुई है। ओएफएस आ रहा है और फ्लोर प्राइस 505 रखा गया है। बाकी आप देखेंगे इसके जो रिटर्न्स रहे हैं इतने खास तो नज़र नहीं आ रहे हैं। वन ईयर में सही रिटर्न्स वैसे प्रोवाइड किए गए हैं 87%, और थ्री इयर्स में थ्री इयर्स में यहाँ पे भी ठीक ठाक है, ज़्यादा खास तो नहीं है। फाइव ईयर में भी ठीक ठाक रिटर्न्स हैं एंड ऑल टाइम में 25,454% रिटर्न्स हैं, सो ये भी मतलब सही है। बाकी चलिए डायरेक्टली बात करते हैं क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। तो यहाँ पे मैंने प्रीवियसली भी आपको बताया था क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस था, मतलब प्रीवियस वीडियो में कवर किया था इस शेयर को। तो यहाँ पर मैंने बोला था अगर 545 के अबाव सस्टेन करता है तो यहाँ पर ये सस्टेन इसने वीकली टाइम फ्रेम में किया है। तो अब जो इसका अप ट्रेंड मूवमेंट ये आपको दिखा सकता है, तो 580 के अराउंड ये जाता हुआ दिख सकता है। अगर 580 के अबाव भी सस्टेन करता है, मिड टर्म पर्सपेक्टिव से आप लोग इसे कंसीडर कीजिए, तो 580 के अबाव भी अगर ये सस्टेन करता है देन ये आपको 625 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। ऑन वीकली टाइम फ्रेम ये रहेगा अगर 580 के अबाव एक कैंडल क्लोज होती है, ठीक है। और सपोर्ट लेवल की बात करूं यहाँ पर मैं, तो सपोर्ट लेवल जो रहने वाला है ये रहेगा 489.90 के अराउंड इसका सपोर्ट लेवल रहने वाला है। अभी करंटली 521 के अराउंड इसका प्राइस चल रहा है। सो 489 तक देखते यहाँ पर इसका सपोर्ट रहेगा and second support level 475 rupees के अराउंड रहने वाला है। तो आप लोग अभी वेट कीजिए। वैसे तो फ्लोर प्राइस 505 रुपीज़ के अराउंड है, तो यहाँ पर भी आता है तो सपोर्ट से दूर है, तो वेट कीजिए आप लोग इस स्टॉक में। बाकी I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। तो thanks for watching this video.